Hi everyone, welcome back to my channel Mystical Minds. I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे एंड अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे होंगे। सो, आज हम देखेंगे some messages for you and उससे पहले जिसको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग करानी है सो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो आप वहाँ जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं। दूसरी बात कि जिसको भी मुझसे रोज़ क्वार्ट्ज ब्रेसलेट चाहिए है सो वो मुझे व्हाट्सएप पे ही मैसेज कर सकता है। आप सिर्फ मैसेज करेंगे, I will reply as soon as possible, ठीक है। तीसरी बात, मेरा एक और चैनल है, ठीक है, सो मैंने कम्युनिटी में एक पोस्ट डाला है, सो आप जाके लिंक पे क्लिक कर करें और जाके उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। वो है फूड चैनल, ठीक है। सो आप जाके उसको सब्सक्राइब करें, प्लीज़ करें, ठीक है। जितने भी मेरे फॉलोअर्स हैं, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, so I humbly request to all of you. So let's see, उससे पहले आप बिल्कुल पॉजिटिव रहिए। Let's see कि क्या मैसेज निकल के आते हैं आज आपके लिए। सो लाइफ में आपको I think job opportunity जो चाहिए है ना, ओ ओहो ओके, जॉब अपॉर्चुनिटी चाहिए एंड I am seeing कि uh, यहाँ पे आपके चांसेस बनते हैं। मुझे ऐसा क्यों नज़र आ रहा है कि कंफ्यूजन है आपको दो चीज़ों को लेके। हो सकता है कि आपके पास दो जॉब ऑफर हों और आप जो हैं कंफ्यूज हैं, या फिर ऐसा भी पॉसिबल है कि आप जॉब भी जॉब करना जॉब का ऑफर हो आपके पास और आप बिजनेस करना चाहते हैं, तो इसमें कंफ्यूजन हो सकता है। सो यहाँ पे कंफ्यूजिंग एनर्जी तो मुझे नज़र आ रही है, बट ठीक है, हो जाएगा। आप अपने इंट्यूशन की सुनो, मन की सुनो, मन की आवाज़ जो बोलती है वो एक्चुअली सही बोलती है। जाके आप ट्राई करो, जो आपको सच में शांति देना आप वो सिलेक्ट करो, चाहे वो आपका बिजनेस हो, चाहे वो आपकी जॉब हो। पहले आपको लगा था लाइक कि आपकी लाइफ एकदम से यहीं इस पॉइंट पे आके रुक गई है, जो भी आपकी लाइफ में समस्याएं थी, but now I can see कुछ तो मूवमेंट हुआ है। एंड मुझे लगता है कि कई लोग अपने पास्ट से मूव ऑन किए हैं, कई लोग ऐसे हैं जिनको बहुत रिग्रेट भी फील हो रहा होगा, कई के पार्टनर ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं, लाइक अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं। ये वाली एनर्जी मुझे निकल के आ रही है। हो सकता है आप स्ट्रेस में हो काफ़ी चीज़ों को लेके, मे बी वैसे अधिकतर यहाँ पे रिलेशनशिप का ही होगा। बहुत लोग बोलते हैं कि कि मैम करियर का बताओ, करियर का बताओ। So let's check some messages for you.
सबसे पहले वैसे मैंने वही बताया, I think opportunities हैं बट डिसाइड नहीं कर पा रहे हो ना आप। अच्छा, मैं मतलब एकदम से बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी सी हो रही है ना आपकी लाइफ में, लाइक एकदम से सिर्फ जॉब का ही नहीं है, फैमिली इश्यूज भी है, रिलेशनशिप इश्यूज भी हैं, आपकी खुद की पर्सनल लाइफ में जो चीज़ें चल रही होंगी वो भी हैं। बहुत सारी यहाँ पे कंडीशन आज मुझे नज़र आ रही हैं, ठीक है। वो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसा क्यों है, बट येस बहुत सारी चीज़ें एक साथ। अच्छा, और मुझे ऐसा लग रहा है कि जहाँ पे आप मूव ऑन करना चाह रहे होंगे, कई लोग यहाँ पे ऐसे होंगे जो अपने पास्ट से मूव ऑन करना चाह रहे होंगे, या फिर जो भी उनकी लाइफ में सिचुएशन चल रही है आपकी वो उससे मूव ऑन करना चाह रहे हैं, बट कहीं ना कहीं पास्ट आपको अगेन या फिर आपका पार्टनर जो है वो अगेन आपको याद आता है एंड आप वहीं खींचे चले जाते हो एंड आप जहाँ पे मूव ऑन करना चाहते हो वहाँ से एक स्टेप बैक ले लेते हो, राइट। बहुत एकदम से मैस यहाँ पे चीज़ें दिखाई दे रही हैं कि बहुत मैसी चीज़ें हो रही हैं एक साथ, बहुत सारी चीज़ें। सो I think आप खुद का मन जो है ना बहुत जगह डाइवर्ट हो रहा है आपका एंड you can't decide कि what is good for you और what is bad for you और what is going into your life. So वो चीज़ मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। और मुझे ये चीज़ नज़र आ रही है कि हो सकता है कि आप इतना नेगेटिव हो इस टाइम, I think आप पॉजिटिव मतलब होते हुए भी आप नेगेटिव फील करते हैं, नेगेटिव को अट्रैक्ट करते हैं। तो इसीलिए ना जो आपकी इनकम वगैरह है, जो आपकी जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उसमें काफ़ी ब्लॉकेजेस हैं। चाहे वो आपका रिलेशन हो, चाहे आपका पैसे से रिलेटेड कुछ हो, चाहे कैरियर से रिलेटेड हो, आप जहाँ पे पॉजिटिव फील करते हैं लेकिन साथ में नेगेटिव हो ही जाते हैं, आप ना चाहते हुए भी नेगेटिव फील करने लगते हैं। That's why यहाँ पे बहुत सारे ब्लॉकेजेस हैं। एक और बात बता देती हूँ कि जो मैंने वो डाला था ना फुल मून डे का रिचुअल, तो कल आप कर सकते हो, ठीक है, वो आप करके देखना, आपको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि कल है तो मैंने शायद वीडियो पोस्ट किया था।
बहुत ज़्यादा ब्लॉकेजेस हैं, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, बहुत आ, हो सकता है कि कई लोगों को तो नज़र वज़र बहुत ज़्यादा लगी पड़ी है। और देखो आपकी लाइफ में ही नहीं अकेले, बहुत लोगों की लाइफ में ना, बहुत लोग जो है ना नज़र लगाते हैं या फिर नहीं चाहते आपका अच्छा देखना, to be very honest. So वो चीज़ होती है एंड वो कहीं ना कहीं लग ही जाती है। I can see only blockages, blockages, negativity and कुछ नहीं यहाँ पे ज़्यादा है, सिर्फ यही यही बहुत ज़्यादा है। I don't know कि uh, आपको ना बहुत पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है। मेडिटेशन करो, नेगेटिविटी को हटाओ, क्योंकि वो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सीरियसली आप गुड एनर्जी में हो ही नहीं, ना चाहते हुए भी नहीं हो भाई। अच्छा, मैं ये भी देख पा रही हूँ कि जो लोग मैनिफेस्ट कर रहे होंगे, जो लोग प्रे कर रहे होंगे, मैनिफेस्टेशन तो बहुत लोगों को यहाँ पे पता ही होगा, क्योंकि जब आप tarot रीडिंग देखते हैं तो मैनिफेस्टेशन भी आपको पता ही होगा कि क्या होती है। बट आप सही तरीके से मैनिफेस्ट नहीं कर पा रहे हैं उस चीज़ को, तभी ब्लॉकेजेस आ रहे हैं। क्योंकि मैनिफेस्टेशन ऐसा भी नहीं होता है, और ऐसा भी नहीं होता है कि तुरंत बिल्कुल एक सेकंड में आपने किया और शाम को मैसेज आ गया या शाम को कॉल आ गया किसी का, आपने मैनिफेस्ट किया। नहीं, यूनिवर्स और जब आपके बीच में वाइब कनेक्ट नहीं होगी, जब तक आपको फील नहीं होगा कि ये आपका काम हो चुका है, यूनिवर्स ने आपका काम कर दिया है, एंड आप जब तक अच्छा फील नहीं करेंगे तब तक वो आप कनेक्ट नहीं कर पाएंगे यूनिवर्स से, ना ही आपका मैसेज जो है वो यूनिवर्स तक फ्लॉलेस जाएगा, ठीक है। तो आप सबसे पहले अपनी लाइफ से नेगेटिविटी हटाइए, जो जो चीज़ें मैं बोल रही हूँ वो हटाओ, क्योंकि हीलिंग की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखो, एक दिन आप खुश रहते हो, अगले दिन आप बहुत दुखी हो जाते हो, एक दिन आप बहुत खुश रहते हैं, एक दिन आप बहुत दुखी हो जाते हैं, वो वाली कंडीशन मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है।
कई के पार्टनर जो है ना वो ऑन ऑफ वाली कंडीशन में भी ऐसे होंगे जो बहुत टाइम बाद आते हैं एंड then दो पाँच दिन आपसे बात करेंगे and then again left out कर जाएंगे, वो वाली यहाँ पे एनर्जी आ रही। तो ऐसे लोगों से तो बिल्कुल ही दूर रहो भाई। क्यों, आपकी लाइफ में आपका खुद का इम्पोर्टेंस भी तो है। हमेशा आप किसी को चेज़ नहीं कर सकते, और आप जितना सामने वाले को चेज़ करोगे उतना वो तुरंत भागेगा आपसे। कभी गलती मत करना ये। सामने वाले की हर बात में हाँ कभी मत मिलाना। एक और बात है, क्योंकि मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि जो लोग मेरी रीडिंग देख रहे हैं वो एक्चुअली हर बात में हाँ में हाँ मिलाते हैं, और अगर नहीं मिलाते हैं तो आपका पार्टनर हाँ में हाँ में मिलाता होगा, लेकिन आपके पार्टनर की एनर्जी ऐसी मुझे नहीं नज़र आ रही है। आपके पार्टनर की एनर्जी मुझे ऐसी नज़र आ रही है वो भागता है क्योंकि आप चेज़ करते हो, क्योंकि आप उसकी हर एक बात मान लेते हो। वो आपको दो मिनट कन्विंस करेगा और उसका कम्युनिकेशन स्किल इतना अच्छा होगा ना, वो आपको तुरंत आप एक्सेप्ट कर लोगे। तो वो चीज़ आपके लिए ही नुकसानदायक है, ठीक है। इसीलिए वो आपका पार्टनर जो है ना भागता है। चीज़ जितना करोगे, जितना आप उसके बारे में सोचते रहोगे उतने ब्लॉकेजेस बढ़ाओगे और वो फिर दूर ही हो जाएगा। एंड सेल्फ लव तो बहुत कम लोग करते होंगे, जो मैंने वीडियो अपनी डाला था डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिलेगा, बट मुझे नहीं लगता कि आप लोग सेल्फ लव करते हैं। सेल्फ लव करते होते आप लोग तो इतनी प्रॉब्लम्स ही नहीं आती। नहीं करते हो भाई, सिर्फ उस चीज़ में इन्वॉल्व रहते हो कि मेरा पार्टनर मेरे को छोड़ के चला गया है, मेरा पार्टनर मेरे को छोड़ के चला गया है एंड मेरे साथ क्यों हो गया है, मेरे साथ ऐसी चीज़ें आपने अट्रैक्ट की हैं, that's why. बहुत हैवी एनर्जी है आज की। कई लोग तो बहुत इमोशनल हो रहे होंगे, रात में रोते होंगे एंड चिड़चिड़ करना, एनजाइटी, इरिटेशन एंड ऑल, वो चीज़ें भी हैं यहाँ पे। यहाँ पे मुझे ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि अभी आपका पार्टनर जो है ना अभी आया होगा या आ रहा है या बिल्कुल ही आपके पास मतलब आपके प्रति समर्पित है, वो एनर्जी नहीं आई है आज निकल के ना। मुझे मीटिंग वाला कुछ नज़र आया है इसमें आज निकल के। Let's see उसमें और देखते हैं हम tarot कार्ड से। So okay, so tarot card से हम और चेक कर लेते हैं कि आपके पार्टनर की एनर्जी क्या। चलो मैसेज ही देखते हैं कि क्या मैसेज आपके लिए निकल के आते हैं, वो इम्पोर्टेंट हैं। अभी मैं कुछ शफलिंग करनी पड़ेगी।
सो, आप बिल्कुल पॉजिटिव रहिए एंड जिसको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग करानी है सो आप मुझे व्हाट्सएप करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो आप वहाँ जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं। I hope okay, दो मैसेज तो आ ही गए हैं, इतने तो नहीं लूँगी मैं एक साथ। फिजिकल अट्रैक्शन है आपको अपने पार्टनर से, इसीलिए आप उसको ना नहीं छोड़ पा रहे हैं। That's true. Physically आपके पार्टनर जो है उनकी पर्सनैलिटी काफ़ी अच्छी होगी, that's why आप उनको नहीं छोड़ पा रहे हैं एंड सामने से जो आपको ऑफर आती है वो आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन सामने वाला आपको अगर छोड़ के जा रहा है या फिर सामने वाला छोड़ के चला गया है, ओ गॉड, उसके लिए कम बैक के लिए क्या सोचना। Let's move on and enjoy your life, क्योंकि आपकी लाइफ भी तो भाई इंपॉर्टेंट है। पूरी दुनिया में एक ही इंसान थोड़ी है जिसको आप चेज़ करने के लिए बैठे हो। बहुत लोग हैं भाई, करोड़ों हैं, करोड़ों। तो आप कभी ये ना सोचें कि you are the only one and he is the only one और she is the only one. ऐसे लोगों को लाइफ में लेके करना भी क्या है जो आपकी वैल्यू ना करे। आपकी वैल्यू जो करेगा वो इम्पोर्टेंट है आपके लिए, और जो वैल्यू नहीं करेगा वो क्या वो क्या मायने रखेगा? कुछ भी नहीं, नथिंग, है ना। ऊपर से ऊपर से ऐसा दिखाए कि he loves you और not he loves you और she loves you, बाद में ऐसी चीज़ें करे तो देखो कितनी ज़्यादा एनजाइटी है यहाँ पे, कितना ज़्यादा क्या चीज़ें। ऑफ़र आ रहे हैं ना आपको मैरिज के, और सक्सेसफुल मैरिज के ऑफ़र आ रहे हैं, आप एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हो, बिना बात के झगड़ रहे हो, बिना बात के उस पास्ट को लेके बैठे हुए हो। और मैं एक और बात बता देती हूँ, कई लोगों की यहाँ पे लव मैरिज हो सकती है, लेकिन हो सकती थी या हो सकती है, लेकिन थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है और थर्ड पार्टी जो लेडी है बहुत खतरनाक टाइप की है। सो, मुझे ये चीज़ आ रही है, आपको कुछ ऑफ़र आ रही है शादी की, आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो। आप एक्सेप्ट करो शादी की ऑफ़र, क्योंकि आपका रिलेशन एंड हो चुका है, आपका पार्टनर जो है वो आपसे दूर भाग चुका है, उसकी वजह से आपके घर में झगड़े वगड़े भी हो रहे हैं and you are not feeling so comfortable. She is the lady, she is the lady, ठीक है। कई लोगों का तो फादर फिगर भी है, जिनके बड़े भाई लोग भी हैं, वो भी इन्वॉल्व हैं इसमें, ठीक है। मुझे लगता है कि आप अपने पार्टनर को ऑफ़र करना चाहते हैं, बट आपका पार्टनर देखो कहीं और ही ऑफ़र कर रहा है। सो आपकी खुद की लाइफ है और मैं तो आपको बता सकती हूँ सिर्फ, बाकी डिसीजन तो आपका है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि आप खुद इतने समझदार होंगे। बट ओवर थिंकिंग, इसलिए आपको नींद ना आना, एनजाइटी होना, परेशानी होना, काम में मन ना लगना, फोकस ना करना, जो आपको ऑफ़र आ रही है उसको एक्सेप्ट ना करना है, वो चीज़ आपके लिए ही बाद में परेशानी का वो बन सकती है। कई लोगों का तो लव यहाँ पे जो था वो बहुत प्योर था, बट I think Because of third party situation. और वो भी मैं बता रही हूँ कोई लेडी ही होगी, जहाँ तक लेडीज़ ऐसे ही काम करती हैं उल्टे सीधे, लाइफ में आग लगाना, ठीक है। <laughs> मतलब ऐसा नहीं है, कई लोगों के यहाँ पे फादर फिगर भी हैं और कई लोगों के पार्टनर जो है ना बहुत प्रैक्टिकली सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल सोचते हैं और सोच रहे हैं, इस वजह से भी वो आपके पास नहीं आ रहे हैं और आप चेज़ कर रहे हैं। चेजिंग एनर्जी यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से ना आपका पार्टनर आपके साथ इन्वॉल्व नहीं हो रहा है। सो, देखो भाई, आपकी मर्जी है कि आपको क्या समझ में आना है क्या नहीं आना है। With ten of swords also, so मुझे लगता है this connection is not for you, ठीक है, जहाँ तक मैं फील कर पा रही हूँ। एंड जो ऑफर आ रही है आप उसको एक्सेप्ट करो, क्योंकि आपका जो पार्टनर है वो आपको परफेक्ट नहीं समझता है। विद क्वीन ऑफ सोर्ड्स वो सोचते हैं कि आप उनके लिए परफेक्ट हैं ही नहीं, ठीक है, और आप सिर्फ काइंड नेचर की हैं या कुछ भी ब्यूटीफुल होंगी या कुछ भी, बट जब भी शादी की बात आती होगी तो वो पीछे बैक ऑफ कर लेते हैं। And we have eight of swords, तो मुझे लगता है कम्युनिकेशन करना चाहते हैं कई लोग। तो कई लोगों की लाइफ में स्टेबिलिटी आएगी, कई लोगों का तो कनेक्शन चल ही रहा है, कई लोगों के पार्टनर बहुत ज़्यादा पैशनेट फील करेंगे, तो कई के जो होंगे ना वो बहुत एनजाइटी फील कर रहे हैं, कई के तो नहीं चाहते हैं कि ये कनेक्शन आगे भी चले, बट कई लोगों के तो मन में अभी भी है कि ये कनेक्शन जो है शादी तक जाए। सो that's your choice कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, because somewhere they left you, ठीक है, वो आपकी चॉइस है, whatever you want to. So भैया आप अपने हिसाब से देख लो, because you are right now blindfolded, so आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि एनर्जीज कैसी निकल के आई हैं। सो, जो आपके लिए मैरिज प्रपोजल आ रहा है, जो एक्चुअली प्रपोजल आ रहा है, आप उसको एक्सेप्ट करें ताकि आप अपनी लाइफ को ब्यूटीफुल बना पाएँ। That's it, and thank you so much for watching my video, and please do like, share and subscribe my channel before I leave. So जिसको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग करानी है सो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो आप वहाँ जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं, I will reply as soon as possible. So thank you so much guys.